Hi friends, I am Kajal.
I am Sagar. आज हम रिएक्शन करने वाले हैं hasi tv का एक video है, things you don't know about celebrities. तो चलिए
तो चलिए video शुरू करते हैं। और hasi tv के वीडियोस,
इस सेलिब्रिटीज़ की लिस्ट में मेरे ख्याल से बॉलीवुड के नहीं होंगे, क्योंकि hasi tv ज़्यादातर हॉलीवुड को टारगेट करता है।
हाँ।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं hasi tv। आज की इस video में हम social media celebrities, ख़ास तौर पर लाइफस्टाइल व्लॉगर्स के बारे में बात करेंगे। एक ऐसा टॉपिक जिस पर आज से पहले ना तो किसी ने बात की और ना ही इसके छुपे हुए सच को मंजर आम पर लाने की कोशिश की। लेकिन आज के दौर के अंदर जहां social media पर हमारा कोई ना कोई सेलिब्रिटी या आइडियल मौजूद है, जिससे हम ना सिर्फ बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं बल्कि इसकी तरफ से बताई जाने वाली या दिखाई जाने वाली हर एक बात को अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश भी करते हैं।
अरे यार, शाहवेज जाफरी।
लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख ये भी है कि social media स्टार खसूसन लाइफस्टाइल व्लॉगर्स किस कदर खुफिया तरीके से आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर असरअंदाज होकर आपको डिप्रेशन, मायूसी और नाशुक्री की तरफ ले जा रहे हैं, जो कि शैतान का सबसे बड़ा हथियार है, जिसे इस्तेमाल करके वो इंसानों को मुसलसल गुनाह और दुनियादारी की तरफ रागिब करने की कोशिश करता रहता है और इंसान इसी दुनियादारी को कमाने के चक्कर के अंदर अपनी आखिरत को बर्बाद कर बैठता है। इसीलिए इस्लाम के अंदर मायूसी कुफ्र है, लेकिन आपको ये सब देने या सिखाने के बदले के अंदर ये social media celebrities कमा रहे हैं बेतहाशा पैसा, फेम और ब्लाइंड फॉलोअर्स। कैसे? Let me explain. सबसे पहले बात कर लेते हैं लाइफस्टाइल व्लॉगर्स की। ये बिल्कुल ब्लॉगर्स की तरह ही होते हैं जो कि वेबसाइट पर अपना कंटेंट लिखते हैं, लेकिन व्लॉगर इसे video की सूरत के अंदर फिल्मा कर पूरी दुनिया को दिखाते हैं, जिसके अंदर इनका पूरा लाइफस्टाइल, सोने से लेकर जागने तक की तमाम एक्टिविटीज़, स्पेशल इवेंट्स, ये वो सब कुछ अपनी ऑडियंस को video की सूरत के अंदर दिखाते हैं। जबकि वीकली व्लॉगर्स किसी स्पेशल इवेंट को या किसी एक्टिविटी को फिल्मा कर इसे इंटरेस्टिंग बनाकर लोगों के सामने पेश करते हैं, जिसके अंदर इनके तमाम एक्सपेरिमेंट्स, थॉट्स, ह्यूमर और रिसर्च शामिल होती है। लेकिन इसके पीछे मौजूद डार्क रियलिटी या कड़वा सच ये है कि social media पर व्लॉगिंग के नाम पर आपको जो कुछ भी शाहाना lifestyle, like expensive house, expensive cars, expensive products, happy relationship और तमाम ऐसी चीज़ें जो कि आपको बहुत ज़्यादा मुतासिर करती हैं, वो दरअसल सच नहीं होता। क्योंकि आज के दौर के अंदर इसका एक बहुत बड़ा मार्केटिंग पर्पस है। क्योंकि हम जानते हैं कि आज से पहले social media इतनी बड़ी पावर नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे टाइम के साथ ये लोगों के लिए कम्युनिकेशन या राब्ते का ज़रिया बनी, तो इसके साथ साथ पूरी की पूरी मार्केटिंग या पैसा कमाने का तरीका भी बदल गया। क्योंकि ऑब्वियसली जहाँ पर ऑडियंस होगी वहाँ पर मार्केटिंग भी होगी, और आज इस सीक्रेट मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। आपको सबसे पहले ये समझने की ज़रूरत है कि ये लोग आपको अपनी एक ऐसी लुक या अपना एक ऐसा करेक्टर बेच रहे हैं जो कि सच नहीं है, क्योंकि इनकी इसी फेक पर्सनैलिटी को देखकर और इससे इंस्पायर होकर आप लोग इन्हें फॉलो करते हैं, और इसी फॉलोइंग के बदले में यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाती है मार्केटिंग, यानी कि बड़ी-बड़ी कंपनियों की ब्रांड की प्रमोशंस जो इन लोगों को भारी पैसा देकर आप लोगों को इस पर्सनैलिटी के ज़रिए ही चीज़ें बेचती हैं।
social media पर कोई भी सेलिब्रिटी हो, चाहे टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, आपको हमेशा इनकी एक परफेक्ट लुक ही देखने को मिलती है, जिसे देखकर आप अपनी शक्ल सूरत और जिसामत पर सवाल उठाने लगते हैं कि यार मेरे पास वो सब कुछ क्यों नहीं है, जिस्मानी तौर पर या माली तौर पर जो इस शख्स के पास है, ये शख्स इतना परफेक्ट कैसे है, जबकि अल्लाह ताला ने हर शख्स को इसकी शक्ल सूरत के अंदर खूबसूरत और यूनिक पैदा किया है। जब आप ये सवाल खुद से कर रहे होते हैं तो आप अपने आप से नहीं पूछ रहे होते, बल्कि आप सवाल उठा रहे हैं उस ज़ात पर जिसने आपकी शक्ल सूरत और आपकी तकदीर को बनाया। इस वक्त शैतान आपके दिल के अंदर वसवसे डालकर आपको गुमराह करने की कोशिश करता है और आप ये फैक्ट भूल जाते हैं और यही बातें सोच सोच कर आप डिप्रेशन और मायूसी के अंदर जाना शुरू कर देते हैं। जबकि सच तो यह है कि अपनी इस फेक पर्सनैलिटी को मेंटेन करने के लिए ये social media celebrities या सोशल व्लॉगर्स बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। मिसाल के तौर पर हज़ारों पिक्चर लेते हैं और इनमें से कोई एक चूज़ करते हैं जो कि सबसे बेस्ट हो, जिस पर हज़ारों फ़िल्टर लगे हों। इसके अलावा मेकअप और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इफ़ेक्ट्स जो कि इनकी लुक्स को कुछ इस तरह से बदल देते हैं कि ये बिल्कुल परफेक्ट लगे हैं। जबकि अगर इससे भी दिल ना भरे तो इनके पास प्रोफेशनल फोटोग्राफर या एडिटर्स भी होते हैं जो कि इनकी लुक्स को इतना प्रोफेशनल और अपीलिंग बनाते हैं कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएं कि यार ये तो इस दुनिया का लगता ही नहीं है। ये लड़का या लड़की कितना खूबसूरत, हैंडसम, क्यूट और अमीर है। काश मेरे पास भी ये सब कुछ होता। मेरे ऐसे दोस्त क्यों नहीं हैं? मेरी ऐसी बीवी क्यों नहीं है? या मेरा ऐसा हस्बैंड क्यों नहीं? मेरे पास इतना पैसा क्यों नहीं? ये आपको मजबूर करती हैं ऐसे लोगों को फॉलो करने के लिए। अल्लाह ताला ने माल दौलत को इंसानों के लिए दुनिया के अंदर फितना कहा है, क्योंकि ये इंसानों को बहका कर दुनिया के अंदर इसका इम्तिहान लेते हैं और इसीलिए माल दौलत से जुड़ी चीज़ों की दुनिया के अंदर अट्रैक्शन भी ज़्यादा होती है। इसी अट्रैक्शन की वजह से आप इन लोगों को फॉलो करते हैं, क्योंकि अगर ये शख्स और इसका लाइफस्टाइल जिसे आप फॉलो कर रहे हैं इसकी लाइफ भी बिल्कुल आपकी तरह सिंपल हो तो यकीनन आप इन्हें कभी भी फॉलो नहीं करेंगे। इसीलिए ये अपनी एक ऐसी फेक पर्सनैलिटी को क्रिएट करते हैं जिसकी लाइफ के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिसके चेहरे पर कोई निशान नहीं है, वो बिल्कुल परफेक्ट है, इसके दोस्त, इसके पार्टनर, इसकी लाइफस्टाइल सबसे आला है। लेकिन हकीकत के अंदर इन लोगों को भी वो सब कुछ फेस करना पड़ता है जो कि आप अपनी डेली लाइफ के अंदर फेस करते हैं। बस फ़र्क ये है कि आपको ये सब कुछ इनकी वीडियोस के अंदर या इनके लाइफस्टाइल के अंदर दिखता नहीं है, बल्कि पर्दे के पीछे रहता है। और इसकी वजह बहुत सिंपल है कि इसके कंटेंट को बनाने वाला भी वो खुद है और आपको दिखाने वाला भी, क्योंकि आफ्टर ऑल इसने किसी से मिलना तो है नहीं। ये आपको अपनी परफेक्शन भेजते हैं महंगी गाड़ियों की सूरत में, लाइफस्टाइल, फॉरेन टूर्स, बड़े बड़े सेलिब्रिटी से मुलाकातें, अमीर लोगों के शाना शौक़ दिखाकर, फीमेल फ्रेंड्स और खुशियों भरी एक लाइफ को दिखाकर जिसके अंदर वो हर चीज़ से मुतमईन और खुश हों। बिल्कुल ऐसे ही जैसे उनके पास दुनिया की हर वो सहूलत है जो कि होनी चाहिए, या यूँ कहें कि हर इंसान की परफेक्ट लाइफ का ख्वाब। क्योंकि ऊपर मेंशन की गई जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो सब की सब दुनियादारी की लज़्ज़तें यानी कि मटीरियलिस्टिक चीज़ें हैं जो कि इंसान को गुमराह करके आखिरत को भुला देती हैं।
लेकिन सवाल यह है कि ये सेलिब्रिटीज़ ऐसा क्यों करते हैं? तो इसका सादा सा जवाब है कि पैसे के लिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री है। इन लोगों के जूतों से लेकर बालों में लगी हुई हर चीज़ स्पॉन्सर्ड होती है, जिसे वो वीडियोस के अंदर तो नहीं बताते, लेकिन बार बार इतना ज़रूर बोल देते हैं कि आप इसे सुनकर इसे ख़रीदने के लिए एक बार तो ज़रूर मचलने लगे हैं, चाहे वो कपड़े हों, जूते, सनग्लासेस या कोई और ब्यूटी प्रोडक्ट्स। बड़ी बड़ी कंपनीज सिर्फ अपनी प्रोडक्ट्स का नाम लेने के लिए इनको हज़ारों डॉलर पे करती हैं, और ये लोग इन कंपनीज के लिए किसी बड़े बिल बोर्ड की तरह हैं जिस पर ये अपनी एडवर्टाइजमेंट्स को जब चाहे चिपका देते हैं। हो सकता है ये सुनकर आप में से काफ़ी लोग ये सोचने लगें कि आज के दौर के अंदर भला कोई इतना ब्लाइंड फॉलोअर कैसे हो सकता है, या इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है कि किसी भी सेलिब्रिटीज़ की किसी भी कही हुई बात को फॉलो करना शुरू कर दे। इस सवाल का जवाब आपको उस वक्त मिल जाना चाहिए जब आप अपने favourite TV actors, drama actors या स्पोर्ट्स celebrities को बड़ी बड़ी कंपनीज़ के ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर प्रमोशन करता हुआ देखते हैं। यानी कि अपनी परफेक्ट इमेज और ऑडियंस को सेल करके वो बदले में बेतहाशा पैसा कमाते हैं। और बिल्कुल यही हाल social media celebrities का भी है। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स के वन मिलियन सब्सक्राइबर हैं तो इनमें से यकीनन सात लाख लोग तो ऐसे होंगे जो कि इस पर्सनैलिटी को ब्लाइंडली फॉलो करते होंगे, और यही सात लाख लोग इस प्रोडक्ट के लिए बहुत बड़ी मार्केट होते हैं, जिसका सबूत हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर तो फ़िलहाल नहीं है, लेकिन यूरोप के अंदर ख़ास तौर पर यह ट्रेंड बहुत अरूज पर है। इसलिए अपनी इस फेक पर्सनैलिटी को मेंटेन करने के लिए इन्हें हर रोज़ ऐसा ही कंटेंट बनाना पड़ता है जो कि आपको इस दुनियादारी की तरफ या मटेरियलिस्टिक चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट कर सके, जहाँ पर आप दिन भर अपना वक्त ज़ाया करते हैं और बदले के अंदर मायूसी और नाउमीदी के जज्बात पैदा करके अपनी लाइफ को मज़ीद मुश्किलात के अंदर डाल लेते हैं, बजाय इन चीज़ों का शुक्र करने के जो कि आपसे नीचे वाले लोगों के पास नहीं है, लेकिन आपको वो सब दिया गया है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर किसी शख्स को उहद पहाड़ के बराबर भी सोना दे दिया जाए तो इसकी तब भी ख्वाहिश होगी कि इसके पास इस तरह का एक और पहाड़ हो, हालांकि वो पूरी ज़िंदगी भी खाता रहे, इसकी सारी नस्लें भी खाती रहें, वो तब भी ख़त्म ना हो। लेकिन माल की इंसानी ख्वाहिश ही ऐसी है जो कि इसको मजबूर करती है और इसे पाने की हवस इंसान की फितरत के अंदर शामिल है। इसी फितरत को समझकर ये कंपनीज और social media celebrities अपना बिजनेस चला रहे हैं। मुझे एतराज़ इनकी मार्केटिंग या इनके ब्रांड एम्बेसडर बनने पर बिल्कुल नहीं है, बल्कि इन चीज़ों पर है जो कि एक आम इंसान को मायूसी की तरफ लेकर जाएं और लोगों को सच के नाम पर वो कुछ दिखाया जाए जो कि सच नहीं है, जो परफेक्ट नहीं है। बल्कि दुनिया के अंदर अगर कोई ज़ात है जिसे हम सबका आइडियल होना चाहिए तो वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत है, जिनकी तालीमात और किरदार दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी की ज़मानत है, ना कि वो लोग जिनको फॉलो करने के बाद आप खुद को इनसिक्योर फील करने लगे हैं। इस तरह की अवेयरनेस social media पर social media स्टार्स ही फैला सकते हैं, लेकिन कोई भी इस बारे में बात करने पर तैयार नहीं होगा, ख़ास तौर पर वो लोग जिनके इनसे मफादात जुड़े हैं। इन लोगों की कैमरे के पीछे की दुनिया दरअसल कुछ और होती है। इनको आप लोगों की फ़िक्र बिल्कुल नहीं है, बल्कि फ़िक्र है तो नंबर्स की, फॉलोइंग की और पैसे की, क्योंकि ये हकीकत है कि आज दुनिया पैसे पर ही तो चल रही है, जिसका सबूत यह है कि आप चाहे माने या ना माने, एक अच्छे इंसान से बेहतर आप एक अमीर इंसान को तरजीह देंगे।
मगर इन लोगों को इस बात की कोई फ़िक्र नहीं है कि अपने कंटेंट के ज़रिए वो लोगों के अंदर किस कदर मायूसी को पैदा कर रहे हैं। इनकी ज़िम्मेदारी क्या है? इनके फॉलोअर्स किस तरह से ब्रेन वॉश होकर डिप्रेशन में जाकर इनका शिकार हो जाते हैं। इसलिए इस फैंटेसी या गैर हकीकी दुनिया से आपको इसी वक्त बाहर निकलने की ज़रूरत है। मेरा मकसद इस video के ज़रिए आपको मोटिवेट करना है इन प्रोडक्टिव चीज़ों के लिए जो कि आप अपने इन्हीं रिसोर्सेज के अंदर रहकर कर सकते हैं। लेकिन इस फैंटेसी वर्ल्ड को देखकर और इससे मायूस होकर अपना वक्त इन लोगों पर ज़ाया करके कि मेरे पास ये सब कुछ क्यों नहीं है, आप कुछ नया या प्रोडक्टिव करने की कोशिश ही नहीं करते। आप आज जिन भी हालात के अंदर हैं इस पर खुदा का शुक्र अदा करें, क्योंकि आपसे भी नीचे ऐसे बहुत सारे लोग मौजूद हैं जिनके पास दो वक्त का खाना भी नहीं है, पाँव में जूता और जिस्म पर कपड़े नहीं हैं, और आपके जैसी लाइफ उनके लिए एक शाहाना लाइफ है जिसके वो ख्वाहिशमंद हैं। इसलिए इन लोगों पर वक्त ज़ाया करने की बजाय कुछ ऐसा प्रोडक्टिव करने की कोशिश करें जो कि आपको और आपके आसपास के लोगों को और आपकी आने वाली नस्लों के लिए भी फ़ायदेमंद हो। अल्लाह ताला हमें समझने की और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।
आमीन।
आमीन।
तो बहुत ही अच्छा video था।
बहुत ही मतलब बहुत ही अच्छा video था और ये मतलब बहुत हद तक मतलब मेरे ख्याल से हंड्रेड परसेंट सही बात है कि हम किसी को जब व्लॉग देखते हैं, जो बहुत फेमस व्लॉगर होते हैं उनके व्लॉग देखते हैं या कोई भी एक्ट्रेस हो उनकी लाइफस्टाइल देखते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारे पास ऐसा क्यों नहीं है।
सही है हाँ। और मुझे अ, हम्म हम्म।
तो ये सवाल हर किसी के मन में आता है जो आम हमारे जैसे आम इंसान हैं उनके मतलब दिमाग में झट से आ जाता है कि वो इसके पास इतना सारा है और मेरे हमारे पास क्यों नहीं है। तो इन्होंने मतलब जो बात बताई है और जो बातें बताई है बहुत ही मतलब सही है और विजुअल्स के साथ दिखाई है जो ब्लॉगर है वो भी।
बहुत सारे वो जाने पहचाने थे क्योंकि मिस्टर बी बीस्ट तो बहुत ही मतलब पैसों हर बात में पैसा दिखाता है अपना।
और ज़ैद अली का भी दिखाया तो हम्म।
<clears throat> और शाहवीर जाफरी बहुत सारे जो हम देखते हैं अ, मतलब रोज़ाना या कभी कभी हम्म।
व्लॉग हाँ व्लॉग देखते हैं कभी कभी तो ऐसा लगता है मन ही मन में कि अगर हम किसी को बता मतलब बताए ना बताए या ना बताए लेकिन मन में लगता है कि ऐसा हमारे पास क्यों नहीं है।
हम्म।
तो ऐसा हर किसी के साथ होता होगा कि और वो हमारे अंदर मतलब जो हमारा मन है उन पे हावी हो जाते हैं शैतान। तो बहुत सही बातें बताई hasi tv के जो ओनर है उनने।
और जो मिस्टर बीस्ट हाँ मिस्टर बीस्ट का जो वीडियोज़ है उसमें बहुत सारे वीडियोज़ ऐसे होते हैं कि अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो क्या पता आपको इतना मिल जाए, इतना लाख मिल जाए, इतने डॉलर्स मिल जाए।
हाँ।
और बहुत सारी ऐसे उनके लाइव स्ट्रीमिंग होते हैं जिसमें वो लाइवली उनको मतलब पैसा देते हैं।
तो
क्या मालूम ये सच है या नहीं। सच भी हो तो पैसे की लालच देके अपनी सब्सक्राइब बढ़ाना ये तो सब जगह चल रहा है। और जो अ, मतलब क्या बोलते हैं उसे, एडवर्टाइज करते हैं बीच बीच में कि ये खरीद लीजिए वो खरीद लीजिए।
हाँ करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब मैंने देखा है कि जब वो शॉप शॉपिंग करने जाते हैं तो बैग्स के नाम, कार के नाम और बहुत सारे ऐसे कंपनियाँ हाँ।
हाँ, और फेरारी, बीएमडब्ल्यू और क्या बहुत सारे लैम्बोर्गिनी।
गुच्ची कंपनी के या बहुत सारे कंपनी के ऐसे जो प्रोडक्ट्स हैं उनके मतलब वो नाम बताते हैं तो हमें समझ में नहीं आता है कि ये क्या कर रहे हैं, लेकिन उनके पैसे उन्हें मिलते हैं और इतनी मतलब एक्सपेंसिव चीज़ें लेने की मतलब वो बहुत ज़्यादा उसके रेट होते हैं।
हम्म। पर हाँ, और जो ज़ैद अली है उन, उसने मेरे एक व्लॉग में देखा था कि अपनी बीवी के लिए सत्रह लाख का
बीवी के लिए गुच्ची बैग लिया था जो पाउंड मतलब जो डॉलर में था जो वहाँ वो रहते हैं।
सत्रह हजार डॉलर का एक बैग लिया था।
हाँ, लेकिन हमारे यहाँ की कीमत तो बहुत ज़्यादा है और इतने एक्सपेंसिव तो हम
हम्म, नहीं खरीद सकते।
नहीं खरीद सकते तो, लेकिन फिर भी वो हमारे मन में ऐसा डाल देते हैं कि हम उन्हें फॉलो करें और ऐसी चीज़ें लें।
अरे हाँ, वो कितने अमीर है और क्या।
और और इसकी वजह से क्या होता है कि हम जैसे लोग हैं वो मन ही मन में अपने आप को ही मतलब बोलते रहते हैं और उदास रहते हैं और हाँ।
हम्म, और डिप्रेशन इसे ही बोलते हैं ना कि दूसरों का देख के हमें अ, अपने आप पे थोड़ा टेंशन आ जाए।
टेंशन आ जाए कि ऐसा हमारे पास क्यों नहीं है।
हम्म।
और इन्होंने मतलब बहुत अच्छी बात कही कि जो हमारे अ, हमारे भी हमसे भी नीचे मतलब जो लोग होते हैं, जो जिन्हें दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता, तो उन्हें देखना चाहिए हमें, क्योंकि उनके उनके हिसाब से हमारे पास तो बहुत ज़्यादा है। तो अल्लाह का शुक्रिया करना चाहिए, ना कि बड़े बड़े लोगों को देखना चाहिए, क्योंकि इंसान की फितरत ही ऐसी है कि सोने का पहाड़ भी दे दो फिर भी उसे लगता है कि दूसरा भी होना चाहिए।
हम्म, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ होना चाहिए।
तो बहुत अच्छे मतलब एग्जाम्पल्स देते हैं ये और बहुत अच्छे विजुअल्स दिखाते हैं, तो बहुत अच्छा वीडियो था।
और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे ही लाइफ में प्रॉब्लम है, उनके भी लाइफ में प्रॉब्लम होता है, पर वो दिखाते नहीं है।
होती होगी लेकिन वो दिखाते नहीं है, सिर्फ अच्छे अच्छे मतलब जो दिखाते हैं पैसों के लिए, व्यूवर्स के लिए, जो उनका काम है वो अपना काम करते हैं।
हम्म।
लेकिन हमें भी ये सोचना चाहिए कि इनकी भी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स होती होगी और ऐसा तो नहीं होता होगा कि हर वक्त वो खुश रहते होंगे, हर वक्त मुस्कुराते रहते होंगे, सिर्फ व्लॉग के लिए रहते हैं ना कि ज़िंदगी भर।
हम्म। हम्म।
तो खुशियाँ और मतलब जो गम होते हैं वो हर किसी के लाइफ में होते हैं। तो चलिए बहुत अच्छा video था, अगले video में मिलेंगे।
और वैसे भी हर खुशी पैसों से नहीं।